तेरहवा अध्याय पिविन पुराणों के श्लोग संख्या और श्रीमत भागवत की महिमा सूद जी कहते हैं ब्रम्हा, वरुन, इंद्र, रुद्र और मरुद्गण, दिव्य स्तुतियों के द्वारा जिनके गुणगान में सललगन रहते हैं, साम, संगीत के बरबग, जिशी इनका भाव में दर्शन प्राप्त करते रहते हैं, किन्तु यह सब करते रहने पर बेद्यवता, डैत्य, मनुष, कोई भी जिनके वास्तिक स्वरूप को पूर्ण तह न जान सका है, उन स्वयम प्रकाश में परमात्मा को मैं नमशकार करता हूं, जिस समय भगवान ने कच् सुख मिला, वे सो गए और स्वास की गती तनिक बढ़ गई, उस समय उस स्वास वायू ने जो समुद्र के जल को धका लगा था, उसका संसकार आज भी इसमें शेस है, आज भी समुद्र उसी श्वास वायू के थपोड़ों के खिलसुरू ज्वार भाटे के रूप में दिन श्रीमत भागवत का प्रतिपाद विशय और उसका प्रयोजन भी सुनिए, इसके दान की पद्धती तथा दान और पाठ आदे की महिमा भी आप लोग स्रवन कीजिए, ब्रह्म पुराण में दस हजार श्लोग, पद्म पुराण में पच्पन हजार श्लोग, श्री विश्न श्रीमत भागवत की पुराण में अठवाध पुराण में पच्पन हजार श्लोग तथा अग्निप्राण में पजार एक सो है और वावन पुराण में दस हजार कुर्म परवान सत्रह हजार शलोकों का और मत्स पुराण चौदार हजार शलोकों का है गर्व पुराण में उननीस हजार शलोक है और ब्रम पुराण में बारह हजार इस प्रकार सब पुराणों को इस लोक संख्या कुल मिलाकर चार प्रित ब्रह्मा पर परम करोना करके इस पुराण को प्रकाशक किया था इसके आदी मध्य और अंत में वैराग्य पन्य करने वारी बहुत सी कथाई हैं इस बहापुराण में जो भगवान की स्रीहरी लीला कथाई हैं वे तो अम्रत्स रूप हैं ही उनके सिवन से सत्पुरु और देवताओं को बड़ा ही आनंद मिलता है आप लोग जानते हैं कि समस्त उपनिश्दों का सार है ब्रह्म और आत्मा का एक रूप अद्वती सदवस्तु है वही श्रीमत भागवत का प्रतिपाद्य विश्य है इसके दिर्मान का प्रयूजर है एक मात्र कैवल्य मोक्ष जो पुरुष भाद पत्बास की पूर्लिमा के दिन श्रीमत भागवत को सोने के सिंगासन पर रखकर उसका दान करता है उसे परमगती प्राप्त होती है संदों की सभा में तब ही तक दूसरे पराणों की शुभा होती है जब तक सर्वस्रेष्ट स्वयम भागवत पहापर पुराण के दर्शन नहीं होते यह श्रीमत भागवत समस्त्व प्रिश्दों का सार है जो इस रस्वधा का पान करके चख चुका है वह किसी और पुराण शास्त्र में रम नहीं सकता जैसे नद्यों में गंगा देवताओं में विश्णों और वैश्णों में संकर्जी सर् पुराणों में शिमत भागवत का स्थान सबसे उंचा है यह शिमत भागवत पुराण सर्वता निर्दोश है भगवान के प्यारे भक्त वैश्टों इससे वड़ा प्रेम करते हैं इस पुराण में जीवों मुक्त परम्हंसों के लिए सर्वसेष्ट अद्वती एवं माया के लिश से रहित ग्यान का गान किया गया है इस गरंत की सबसे बड़ी विलक्षनता यह है कि इसका नैश कर्म अर्थात कर्मों की अत्यदिक निवरती भी ज्यान वैरागी एवं भक्ति से युक्त है जो इसका श्रवन पाठ और मनन करने लगता है उसे भगवान की भक्ति प्राप्त हो जाती है और बहलत मुव्य हो जाता है यह श्रिमत भागत भागवत नारद को उप्देश गिया था और नारजी के रूप में भगवान कुष्ण द्वयपायन व्यास को तद्रणतर उन्होंने ही व्यास उप से अत्यन्त करुणावश राजर्शी परक्षित को उप्देश गिया वे भगवान परमशुद्ध एवं माया मल से रही थे शोग और व्रत्यू उनके पास तक नहीं फटक सकते हम सब उन्ही परमशुद्ध परमिश्वर का ध्यान करते हैं हम उन सर्वसाक्षी भगवान वासुद्ध को नमशकार करते हैं जिन्होंने करपा करके मुक्षा विलासी ब्रह्मान जी को इस स्रीवत भागवत पुराण का उप्तेश किया था साथ ही हम उन योगिराज ब्रह्मन सुरूप स्री सुकदेव जी को भी नमशकार करते हैं जिन्होंने श्रीमत भागवत महापुराण सुनाकर संसार सर्प से दसे हुए राजा परिक्षित को मुक्त करा दिया देवताओं के आराधर देव सर्वेश्वर आप ही हमारे एक मा मत्रस्वामी एवह सर्वस्व हैं आप ऐसी करपा कीजिए कि बारवार जन्म ग्रहण करते रहने पर भी आपके चरण कव्लों में हमारी अविचल भुक्ति पली रहे जिन भगवान के नामों का संकीरतन सारे पापों को सर्वता नस्द कर देना है और जिन भगवान के चरण में आत्म समर्पन करके चरणों में प्रणती सदा के लिए सफ्रकार के दुखों को शांत कर देती है उन्हीं परमात्पा स्रूप स्रीहरी को मैं नमश्कार करता हूं ओम भगवतिवासुदेवाय श्रीमत भागवत का महत्व पहला अध्याय परिक्षित और बजरनाब का सम रूप है सच्चदानद घंड जो अपने सौंदर और माधुरियादि कुणों से सबका मन अपनी और आकर्षित कर लेते हैं और सदासरवदा अनुंतसुप की वर्षा करते हैं जिनकी ही शक्ति से इस विश्व की उत्पत्ति इस्थति और प्रलय होते हैं उन भगवान स्री रखे हुए थे उस समय भगवान की अमरत्मय लीला कथा के रसक उनके रसास्वादन में अत्यंत कुशल सौनकादे रिश्यों ने सूद्जी को प्रणाम करके उन से यह प्रष्ट किया रिश्यों ने पूच्छा सूद्जी धर्मराज लिस्टर जब स्री मत्रा मंडल में अ पौट्र परक्षित का राज्या विश्यक करके हिमाले पर चले गए तब राजा बज्र और परक्षित ने कैसे कैसे कौन कौन सा कारे किया सूद्जी ने कहा भगवन नारायन नरोत्तम नर्व देवी सरस्पती और महरसी व्याश को नमस्कार करके शुद्ध चुत्थ होकर भगवत तत्व को प्रकाशित करने वाले इतिहास पुरान रूप जय का उच्चारन करना चाहिए। नगर से आगे पढ़कर उनकी आगवाने की चरनों में प्रणाम किया और बड़े प्रेम से उन्हें अपने महल में ले आया। वीर परिक्षित भगवान स्रीकृष्ण के परम प्रेवी भक्त थे उनका मन निते निरंतर आनंदगन स्रीकृष्ण चंदर में ही रमता था। उन्होंने भगवान स्रीकृष्ण के प्रपाउत्र ब्रजनाब का बड़े प्रेम से ही आलिकन किया। इसके बाद अन्तापुर में जाकर के भगवान स्रीकृष्ण की रोहनी आदिय पत्नियों को नमशकार किया। जोमनी आदी श्री कृष्ण पत्मियों ने भी समराट परिक्षित का अत्यनत सम्वान किया विविश्राम करके जब आराम से बैठ गए तब उन्होंने ब्रजनाब से यह बात कही राजा परिक्षित ने कहा ही तार तुम्हारे पता पतामा होने मेरे पिता पिता माँ को बड़े बड़े सक्कटों से बचाया है मेरी लक्षा भी उन्होंने की है प्रिवर जनाब जदि मैं उनके उपकारों का बद्दा चुकाना चाहूं तो किसी प्रकार नहीं चुका सकता इसलिए मैं तुम से प्रार्धना करता हूं कि तुम सुख पूर्वक अपने राजकाज में लगे रहो तुम्हें अपने खजाने की सेना की तथा शत्मों को दबाने आदे की तरिक भी चिंता न करने चाहिए तुम्हारे लिए कोई कर्तब है तो केवल एक ही वह यह कि तुम्हें अपने इन माताओं की खुख प्रेम से भली बाती सेवा करने चाहिए यदि कभी तुम्हारे उपर कोई आपत्ती व्यपत्ती आए अत्वा किसी कारनवस तुम्हारे है में अधिक लेश कारनवव हो को मुझे बता कर निशिंत हो जाना मैं तुम्हारी सारी चिंताइं रूप कर दूँगा समराज परिक्षित की यह बात सुनकर ब्रजनाब को बड़ी पिसमनता हुई उसने राजा परिक्षित से कहा ब्रजनाब ने कहा महराज आप जो कुछ कह रहे हैं वैस्तरवताग आपके अनूप है आपके पिता ने भी मुझे धनुर्वेद की शिक्षा देकर मेरा महान उपकार किया है इसलिए मुझे किसी बात की तनिक भी चिंता नहीं है क्योंकि उनकी करपा से मैं च्छत्रियोच्छ शूर्विर्टा से भली बाती संपन्वन मुझे किवल एक ही बात की बहुत बड़ी चिलता है आप उनके सम्मन्द में कुछ विचार कीजिए यद्यपी मैं मुथरा मंडल के राज़ पर अभी शिक्त हूँ तथा पी मैं यहां नर्जन बन में रहता है इस बात का मुझे कुछ भी पता नहीं है कि यहां की परज़ा कहां चले गई क्योंकि राज़ी का सुक्त तबीह है जब परज़ा रहे जब बरजनाब ने परिक्षित से यह बात कही तब उन्होंने बरजनाब का संदेह मिटाने के लिए महरशी शांडिल को बलवाया यहे महरशी शांडिल पहले लंद आदेगों के बरोहित थे परिशित का संदेश पाते ही महरशी शांडिल अपनी कुटी छोड़ कर वहाँ आप उचे बरजनाब ने विरी पूरवक उनका स्वागत सत्कार किया और वेग उची आसन पर विराज मान हुए राजा परिशित ने बरजनाब की बात उन्हें कह सुनाई इसके बाद महरशी शांडिल ने बड़ी प्रसमता से उनको सांदोना देते हुए कहने लगे शांडिल जी ने कहा प्री परिशित और बरजनाब मैं तुम लोगों से बरज भूमी का रहर से बताता हूं तुम दत्च तुम कर सुनो ब्रज शब्द कर्थ है व्यापती इस बद्बचन के अनुसार व्यापक होने के कारण ही इस भूमी का नाम ब्रज पड़ा सत्त रज तम इन तीनों कुणों से अतीर जो परबरवन है वही व्यापक है इसलियों से ब्रज कहते हैं वह सच्चदानन सुरूप परम जोतिर मैं और अविनाशी है जीवन मुक्त पुरुस उसी में स्थिर रहते हैं इस परब्रम सुरूप ब्रज भाम में नंदन्वन भगवान स्रीकृष्ण का निवास है उनका एक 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 अंग सच्चदानन सुरूप है वे आत्मराम और आप्तकाम है प्रेम रस में डूबे वे रसिक जन ही उनका भव करते हैं भगवान स्रीकृष्ण की आत्मा है राधी का उसमें रवन करने के कारण ही रस र पाल पाल Grass पुपियां और उनके साथ निला बिहार आदी वे सब के सब यहां नित्य प्राप्त है यहीशी से क्रिश्ट को आप्त काम कहा गया है भगवानिस्रीष्ट की यह रहज से लीला प्रकृति से पढ़े है वे जिस समय प्रकृति के सथ खेलने लगते हैं इस प्रकार यह निश्चे हो जाता है कि भगवान की लीला दो प्रकार की है एक वास्तवी और दूसरी व्यवहार की वास्तवी लीला स्वांसवेदी है उसे स्वें भगवान और उसके रसिक भगत जरही जानते हैं जीवों के सामने जो लीला होती है वह व्यवहार की लीला है परन्तु व्यवहार की लीला का वास्तविक लीला के साराज में कभी प्रवेश नहीं हो सकता तुम दोनों भगवान के जिन लीला को देख रहे हो यह व्यवहार की लीला है यह प्रत्वी और स्वर्ग आदे लोग इसी लीला के अंतरगत है इसी प्रत्वी पर मतुरा मंडल हैं यहीं सब रजभूमी है जिसमे भगवान की यह वास्तवी रहस रीला गुप्त रूप से होती रहती है यह कभी कभी प्रेम पुर्वक हिर्दे वाले रसिक भक्तों को सबोर देखने लगती है कभी 28 वे द्वापर के अंत में जब भगवान की रहस रीला के अलिकारी भक्त जन यहाई कत्रित होते हैं जैसा कि समय भी कुछ काल पहले हुए थे उस समय भगवान अपने अंग तरंग प्रेमियों के साथ अवतार लेते हैं उनके अवतार का यह प्रयूजल होता है कि रहस लीला की अलिकारी भक्त जन भी अंग तरंग परिकरों के साथ समरित होकर लीला रस का आस्वादन कर सकें इस प्रकार जब भगवान अवतार करते हैं उस समय भगवान के अभिमत प्रेमी दिवता और रिशी आदी भी सब और से अवतार लेते हैं अभी अभी जो अव्तार हुआ था उसमें भगवान अपने सभी प्रेमियों के अभी लाशाएं पूर लग रखे अब बे अंतर ध्यान हो चुके हैं इससे यह जिश्य हुआ कि यहां पहले तीन प्रकार के बक्त जन उपस्ते थे इसमें संदे नहीं उन तीनों में पर्थम तो उन्हीं की श्रिणी के हैं जो भगवान के लित्य अंतरंग पारशद हैं जिनका भगवान से कभी वियोग होता ही नहीं दूसरे वे हैं जो एक मातर भगवान को पाने की एक्षा रखते हैं उनकी अंतरंग लीडा में अपना प्रविश चाते हैं तीसरी सेड़ी में वे देवता इत्यादी हैं जिन में से जो देवता आदी के अंस से अवतीरन हुए थे उन्हें भगवान ने ब्रज भूमी से हटाकर पहले ही द्वार का पहुचा दिया था फिर भगवान ने ब्रामान के शाथ से उन्मत मुसल को निमित्ती बनाकर यदुकुल के आवतीरन देवताओं को सर्ग में भिज दिया और पुना अपने अपने अधिकार पर इस्थापित गर किया तथा जिन्होंने एक मात्र भरवान को ही पाने की प्छा की थी उन्हें प्रेव आनद सुरूप बनाकर स्रीकृष्ण ने सदा के लिए अपने नित्य अंतरंग पारशदों में सम्रित कर लिया जो नित्य पारशद हैं वे यद्द्यपी गुप्त रूप से होने व आने वालों को सब और मिर जन्वन सुना ही सुना दिखाई देता है क्योंकि वे वास्तिक लीला की स्थिती में भक्त जनों को देख नहीं सकते इसलिए ब्रजनाब तुम्हें तनिक भी चिंता नहीं करने चाहिए तुम मेरी आग्या से यहां बहुत से गाउं वसाओ इसमें लिश्चे ही तुम्हें मनुरत की सिद्धी होगी भगवान स्रीकृष्ण ने जहां जैसे लिला की है उसके अनुसार उस स्थान का नाम रखकर तुम अने को गाउं वसाओ और इस प्रकार दिव्य ब्रजभूमी का भाती भाती से बन करते रहो गोवर्धन दीरगापुर ड नदी परवत घाटी सरोवर और कुंडत थाकुंजवन आदी का सेवन करते रहरा चाहिए ऐसा करने से तुम्हारे राज में प्रज़ा बहुत ही संपन्वन होगी और तुम भी अत्यंत प्रसंद रहोगे यह ब्रजभूमी सच्छदा नन्नमई है अतहं तुम्हें यत्न मिल जाएंगे फिर तो अपनी माताओं सहित तुम उन्हीं से भूमी का तता धवान की दिलाओं का रहसे भी जान लोगे मरीवर शांडेल जी उन दोनों को इस प्रकार समझा वजाकर भगवान सरी कुष्ण का समर्ण करते हुए अपने आश्रम चले गए उनकी बाते सुनकर राजा परिक्षित और ब्रजणाब दोनों ही बहुत प्रसन लुए है दूसरा अध्याय यमुना और कृष्ण पत्नियों का समबाद की तरोत्सों में उद्धोर जी का प्रकट होना जीशियों ने पूछा सुन जी अब यह बतलाए कि परिक्षित और ब्रजणाब को इस प बड़े सेटों को बुलवाकर मतुरा में रहने की जगह दी इसकी अत्रिक सम्राग परिक्षित ने मतुरा मंडल से ब्रामनों तथा प्राचिन वान्रों को जो भगवान के बड़े ही प्रेमी थे बुलवाया और हुने आदर के साथ योगी समझ कर मतुरा नगली में विसाय इस प्रकार से राज़ परिक्षित की सहायता और महरशी शांडली की करपा से ब्रजणाम ने करमसा उन सभी स्थानों की कोज़ की जहां भगवान करिश्ण ने अपने गोप प्रेमियों के साथ नाना प्रकार के लिलाएं की थी लिला इस्थानों का ठीक ठीक निश्चे हो जाने पर उन्होंने वहाँ वहाँ की लिला के नसार उस उस इस्थान का नाम करन किया भगवान के लिला ग्रहों की स्थापना की तथा उन उन इस्थानों पर अने को गाउं बसाए इस्थान इस्थान पर भगवान के नाम के कु में सब और एक मात्र स्रीकृष्ण भक्त का प्रचार किया और बड़े ही आनंदित थे उनके प्रजाजनों को भी बड़ा आनंद आता था विसदा भगवान के मधुर नाम तथा लिलाओं के किर्टन में ही सनलंग नहो परमात्मा के समुद्र में डूगे रहते और विसदा ही बड़जनाफ के राज्य में रशनसा किया करते थे एक दिन भगवान स्रीकृष्ण की विरह बेदना से वियाकुल सुलह हजाद रानिया अपने प्रीतम पतिदेव की चतुर्थ पड़ाने कालिंदी को आनंद देख करके सरल सभाव से उन से पूछने लगे उनके मन में सौ हमारा है व्यतित हो रहा है कि तुम्हारी यहस्ति नहीं है तुम प्रसंद हो इसका क्या कारण है कल्यानी कुछ बताओ तो सही उनका यह प्रश्ण सुलकर यम्ना जी हस पड़ी साथ ही यह सोचकर कि बेरे प्रियतर उनकी पतनी होने के कारण यह भी मेरी वहने हैं पिखल ग पाती रादा जी की सिवा करती रहे थी वह उनकी स्वा का यह प्रबहाव है कि विरह हमारा इसपर्श नहीं कर सका भगवान चृता की जितनी भी राणिया हैं वे सब ब्लब जो सुर्च नहीं अन्यरानिया हैं उनकी भी भगवान का नित्य संयूग प्राक्त होता है स्रीकृष्ण की राधा है और राधा ही स्रीकृष्ण उन दोनों का प्रेम ही वन्शी है तथा राधा की प्यारी सखी चंद्रावली भी स्रीकृष्ण चरणों के नख रूपी चद्रमा की सेवा में आसकत रहने के कारण ही चंद्रावली नाम से कही जाती है स्री राधा और स्रीकृष्ण की सेवा में उसकी बड़ी लालसा बड़ी लगन है इसलिए वह कोई दूसरा सरूप धारण नहीं करती मैंने यहीं स्री राधा में ही रुपमणी आदी का समाविश दिखा है तुम लोगों का भी सरवांश में स्रीकृष्ट के साथ वियोग नहीं हुगा किन्तो तुम इस रहस को इस रूप में जानती ही नहीं हो इसलिए इतने व्याकृष्ट हो रही हो इसी प्रकार पहरे भी जब अक्रूर स्रीकृष्ट को नंदगाओं से मत्रा ले गए थे उस अवसर पर जो गोपियां स्रीकृष्ट के विरह में प्रतीत हुई थी वह भी वास्तिक विरह नहीं था केवल विरह का आभास था इस बात को जब नहीं जान सकती थी तब उन्हें बड़ा कस्थ हुआ था पर जब उद्धो जी ने आकर उनका समाधान किया तब भी इस बात को समझ सकी यदि तुमें भी उद्धो जी का सबसंग पराप्त हो जाए तो तुम भी अपने प्रीतम स्रीकृष्ट के साथ नित्य विरह का सुख पराप्त कर लोगी सूद जी कहते हैं रिशिगण जब उन्होंने इस प्रकार समझाया तब स्रीकृष्ट की पत्नियां सदा बसंद रहने वाली यमुनाजिस से पनावोली उस समय उनके हर्दय में इस बात की बड़ी लादसा थी कि किसी पाय से उद्धवजी का दर्शन हो जाए जिससे हमें अपने प्रीतम के नित्य संयोग का सौभागी बराप्त हो सके स्रीकृष्ट की पत्नियों ने कहा सखी तुमारा ही जीवन धन्य है क्योंकि तुमने कभी भी अपने प्राण नात के विडियो का दुख नहीं होगना पड़ा जिन स्री राधा जी की करपा से तुमारे अविश्ट अर्थ की सद्धी हुई है उनकी अब हम लोग विदासी हुई कि तुम अभी कह चुकी हो कि उद्धो जी के मिलने पर ही हमारे सभी मनुरत पून हो जाएंगे इसलिए कालिंदी अब ऐसा कोई उपाई बताओ जिससे उद्धो जी शीकर ही मिल जाएं सूद जी कहते हैं स्री कृष्ट की राधियों ने जब यमना जीसे इस प्रकार कहा तब भगवान स्री कृष्ट चद्र जी की सोल्य हकलाओं का चिंद्धन करती हुई उन से कहने लगे जब भगवान स्री कृष्ट अपने परमधाम को बढ़ारने लगे तब उन्होंने अपने मंत्री उद्धो जे कहा साधना करने के भूमी है बद्रिकाश्रम अताग अपनी साधना फून करने के लिए तुम वहाँ जाओ भगवान की साध्या के अनुसार उद्धो जी इस समय अपने साक्षा सुरूप से बद्रिकाश्रम में विराजबान है और वहाँ जाने वाले जिग्यासनों को भगवान के बताएगे ग्यान का उपदेश करते रहते हैं साधन की फलसुरूप भूमी है प्रज भूमी इसे भी इसके रास्यों सहित भगवान ने पहले ही उद्धो को दे दिया था कि फलसुरूप भूमी यहां से भगवान के अंतर ध्यान होने के साथ ही इस थूर द्रिश्टी से परे जा जुकी है इसलिए इस समय वहां उद्धो प्रत्यक्ष दिखाए नहीं पड़ रहे हैं फिर भी एक स्थान है जहां उद्धो जी का दर्शन हो सकता है गोवर्धर परवत के निकट भगवान की लीला सहचारी गोपियों का गरह स्थली है वहां की लता अंकुर और बेरों के रूप में अवश ही उद्धो जी वहां निवास करते हैं लताओं के रूप में उनके रहने का यही उद्धेश है कि भगवान की प्रेतमा गोपियों की रजचरण उन पर पढ़ती रहे उद्धो जी के संबंद में एक निश्यत बात यह भी है कि उन्हें भगवान ने अपना उत्सव सुरूप प्रदान किया है भगवान का उत्सव उद्धव जी का अंग है वे उससे अलग नहीं करकते इसलिए अब तुम लोग ब्रजनाब को साथ लेकर वहां जाओ और कुसम सरूवर के पास ठहरो भगवत भगतों की मंडली एक अत्र करके वीना वेनु म्रदंग आधी बजाके साथ भगवान के नाम और लिलाओं का संकीतन भगवत सम्मंधी काव्य गाधाओं के श्रवन तथा भगवत गुडगान से युक्त सरसंगीत द्वारा बहान उत्सव आरंब करो इस प्रकार जब उस बहान उत्सव का विस्तार होगा तब निश्चे ही वहाँ उद्धव जी का दर्शन मिलेगा वे ही बरी भाती तुम सब लोगों के मनुरत पूर्ण करेंगे सूद जी कहते हैं यमना जी की बताएगी बाते सुनकर कृष्ण जी की रानिया बहुत प्रसंद होई उन्होंने यमना जी को प्रणाम किया और वहां से लोटकर ब्रजनाब तथा परिक्षित से वे सारी बाते कह सुनाई तब सब बाते सुनकर परिक्षित को बड़ी प्रस प्रंदावन के भीतर सुकमार सरूर पर जो सक्षियों की विराइश थली है वहाँ ही स्री कृष्ण कीरतन का उत्सव आरम रहुआ ब्रश भानु लंदनी स्री जाधा जी तथा उनके प्रीतम स्री कृष्ण की वह लीला भूमी जब साक्षात संकीरतन की सोभा से संपन्द हो गई उस समय वहाँ रहने वाले सभी वक्तितन एकाग रहो गई उनके दृष्टी उनके बन की बर्ती कहीं अन्यतर न जाती थी तदनंतर सब को देखते देखते वहाँ फैले हुए त्रण गुल्म और लताओं के समुन से प्रकट होकर उद्धव जी सब के सामने आए उनका श्यामपरण था उस पर पीतांबर शोभा पा रहा था वे गले में बनमाला और गुझा की बाला धारण की हुए थे तथा मुक से बारंबार गोबी बनलब श्री कृष्ण की मधुर लिलाओं का गान कर रहे थे उद्धव जी की आगमन से संकीर तनोत्सव की शोभा कई गुनी बढ़ गई जैसे इस पटिक मने की बनी हुई अटालिका की छट पर चान निचे टकने से उसकी शुभा बहुत बढ़ जाती है उस समय सभी लोग आनंद के समुन्दर में निवग्ड़ हो गए उस समय सब कच भूल गए सुद्बद खो बैठे थोड़ी दिर बाद जब उनकी चेतना जब विलोग से निचे आई अर्थात जब उन्हें होश हुआ तब उद्धव जी को भगवान कृष्ण के सुरूप में उपस्ते देख करके अपना मनुरत पून हो जाने के कार्ण अ एकत्र हुए सभी लोगों को कृष्ण संकीरतन में लगा देखकर सभी का सतकार किया और राजा परिक्षित को हिर्दय से लगा कर कहा उद्धव जी दे कहा राजन आप धन्य हैं एक मात्र स्रीकृष्ण की भक्ति से ही परिपून है क्योंकि स्रीकृष्ण संकीरतन से महुत सब तुम्हारे अनुप है ही क्यों ना होना स्रीकृष्ण ने तुम्हें शरीर और व्यवह प्रदान किया है आता तुम्हारा उनके प्रपाउत्र पर प्रेम होना स्वभाविक है इसमें तरिक भी संदे नहीं है कि समस्त द्वार का वासियों में ये लोग सबसे बढ़कर करने हैं जिन्होंने ब्रज में निवास कराने के लिए भगवान स्रीकृष्ण ने अर्जुन को आग्या दी थी स्रीकृष्ण का मन रूपी चंद्रमा राधा के मुक्त की चंद्रप्रभा चांदी से युक्त्र हो जाती उस लील्या भूमी वरंदावन को अपनी किर्णों स्थोबित करता हुआ यहां सदा प्रकाश मान रहता है स्रीकृष्ण चंद्र नित्य परिपूर्ण है प्राक्रत चंद्रमा की भाती भी उनमें विव्रद्धी और छैरुथ विकार नहीं होते उनकी जो सोलह कलाएं हैं उसमें सहस्त्रों चिन्नय किरणे निकलती रहती हैं इससे उनके सास्त्रों भेद हो जाते हैं इन सभी कलाओं से युक्त नित्य परिपूर्ण स्रीकृष्ण इस प्रजभूम में सदा ही विद्यमान रहते हैं इस प्रजभूम में उनके स्वरूप में कुछ अंतर नहीं है राजिंद्र परिक्षत इस प्रकार विचार करने प जब को अपने योग माया से अभी भूद कर लिया है उसी के प्रभाव से यह अपने सुरूप को भूल गए हैं और इसी करन सदा सुखी रहते हैं यह बात निसंदेह ऐसी ही है स्रीकृष्ण का प्रकाश प्राप्तों के बिनाना किसी को भी अपने सुरूप का बोद नहीं ह जीवों के अंता करण में जो स्रीकृष्ण तत्व का प्रकास है उस पर सदा माया का परदा पड़ा रहता है 28 वे द्वापर के अंत में जब भगवान स्रीकृष्ण स्वयम ही सामने प्रकट होकर अपनी माया का परदा उठा लेते हैं उस समय जीवों को उनका प्रकाश प् क् reigniken क्रिश्ण टत्व का प्रकास पना चाहे तो उसे वह स्रीमतफ़ागवाश से ही प्राप्थ वोजकता है भगवान के भक्ष जहां जब भी स्रीमतफ़ागवाश शास्त्र का कीर्थन और श्रवन करते हैं वहां उस समय भगवान स्रीकृष्ट साक्षात रूप से विराजमान रहते हैं जहां जहां भागवत में एक या आदिश लोग का ही पाठ होता है वहां भी भगवान स्रीकृष्ट अपनी प्रियतमागोपियों के साथ विद्यमान रहते हैं इस पवित्र भा शीमत भागवत सास्त्र का शेवन किया है उन्होंने अपने पिता माता और पत्री तीनों का ही कुल का पहली भाति उद्धार कर लिया है शीमत भागवत के स्वाध्याय और श्रवन से ब्रामनों को विद्या का प्रकाश प्राप्त होता है चत्रियों को सत्रों पर वेजय प्र उस है जो श्रीमत भागवत का नित्य ही स्यवन ना करेगा अने को जिनमों तक साधना करते करते जब मनुश्य पून हो जाता है तब उसे श्रीमत भागवत की प्राप्ती होती है श्रीमत भागवत से भगवान का प्रकाश मिलता है जिससे भगवत वक्ती उत्पन होती है पू उसे तुम सुनो इस अख्याइका से शिमत भागवत स्रवण में संप्रदाय का क्रम भी जाना जा सकता है। ब्रजबती जी ने कहा था अपनी माया से पूरिश रूप धारन करने वाले भगवान सरीकर्ष्ण ने जब स्रस्टी के लिए संकल कर लिया तब उनके दिव्य विग्रह से तीन पूरुस प्रकट हुए। यो परगट किया। ब्रह्मा जी ने कहा परमातमन आप नर अर्थात जल में शायन करने के कारण नारे नाम से प्रसिद्ध हैं। आपके आदी कारण होने से आदी पुरुष हैं। आपको नमस्कार है। प्रब्रो आपने मुझे स्रस्टी कर्म में लगाया है। मगर मुझे भय है कि स्रस्टी काल में अत्यंत परमातमा रजगुन आपके स्पर्ती में कहीं बाधा न डालने लग जाए। अतव करपा करके ऐसी कोई बात पताएं जिससे आपकी याद परावर बनी रहे। ब्रस्पति जी कहते हैं जब ब्रमा जी ने ऐसी प्रावतना की तब पूर्वकाल में भगवान ने उन्हें शीमत भागवत का उपदेश देकर कहा ब्रामन तुम अपने मौनुरत की सिद्धी के लिए सदा ही इसका सेवन करते रहे। ब्रह्मनाजी स्रीवत भागवत का उदेश पाकर बड़े प्रसंद हुए और उन्होंने स्रीकृष्ण की नित्य प्राप्ति के लिए तथा साथ आवरणों का भंग करने के लिए श्रीमत भागवत का सप्ता परायन किया था सप्ता यग्य की विदी से साथ दिनों तक शिवत भागवत का सिवन करने से ब्रह्मनाजी की सभी मनुरत पूर्ण हो गए इस से वे सदा भागवत स्परण पूरवग स्रश्टी का विस्तार करते और बारमबाद सप्ता यग्य का अनुस्थान करते रहते ब्रह्मनाजी की ही भाती विश्णु ने भी अपने अभिष्ट अर्थ की सिद्धी के लिए उन परम पुरुष्ट परमात्मा से प्रार्थना की क्योंकि उन पुरुषूत्तम ने विश्णु को भी प्रजा पालन रूप कर्म के अनुप्त किया था विश्णु ने कहा देव मैं आपकी आग्या के अनसार कर्म और ग्यान के अदिश्ट से प्रवर्ति और निवर्ति के द्वारा यत्वचे तुरूप से प्रजाओं का पालन करूंगा काल कर्म में जब जब धर्म की हानी होगी तब तब अन्य को अवतार धारन कर पुन्ह धर्म की स्थापना करूंगा जो भोग की भी देता रहूंगा पनुंतु जो लोग मुख्ष भी नहीं चाहते उनका पालन में कैसे करूंगा यह बात समझ में नहीं आती इसके अत्रिक्त मैं अपनी तता लक्षमी जी की भी रक्षा कैसे कर सकूंगा इसका भी उपाए बताईए विश्णु जी की यह प्रारता सुनकर आजी प्रुष स्री कृष्ण ने उन्हें भी श्रीवत भागवत का उप्देश किया और कहा कि तुम अपने मनुरत की सिल्दी के लिए इस श्रीवत भागवत शास्त्र का सदा पाठ़ किया करो उस उप्देश से स्री विश्णु भगवान का चित्त प्रसंद हो गया और लक्षमी जी के साथ प्रतेक मास में शिवत भागवत का चंतर करने लगे इस से वे परमार्थ का पालन और यथार्थ रूप में संसार की रक्षा करने में समर्थ हुए जब भगवान विश्णु स्वयम वक्ता होते हैं और लक्षमी जी प्रेम से श्रवन करती हैं उस समय प्रतेक बार भगवत कथा का श्रवन एक मास में ही समाप्त हो जाता है किन्तु जब लक्षमी जी स्वयम वक्ता होती हैं और विश्णु भगवान शौता बन कर सुनते हैं तब भगवत कथा का रसा स्वादन तो दो मास तक होता रहता है उस समय कथा बड़ी सुन्दर शुमत भगवत कथा का रसा स्वादन अधिक प्रकाशित होता है इसके पश्चात रुद्र ने भी जिन्हें भगवान में पहले संघार कारे में लगाया था अपने समर्थ वृद्धी के लिए उन परमपुरस भगवान सरी कृष्ण से प्रार्थना की रुद्र ने कहा मेर की पूर्थी के लिए मैं आपसे प्रार्थना करता हूं ब्रस्पति जी कहते हैं रुद्र की प्रार्थना सुनकर नारायन ने भी उन्हें शुमत भागवत की कथा करने का उपदेश किया सदा शिवर रुद्र ने एक वर्ष में एक मास परायन की क्रम से भागवत कथा का से किया इसके सिवन से उन्होंने तमों बुन पर विजय पाई और अत्यांतिक संगार मोक्ष की सक्ति को भी प्राप्त कर लिया उद्धव जी कहते हैं श्रीमत भागवत के बहत्व के संबंद में यह अख्षाई का मैंने अपने गुरू स्री भ्रस्पति जी से सुनी और उनसे भागवत का अपदेश प्राप्त करके उनके चरनों में प्रणाम करके मैं बहुत ही आनन्दित हुआ तद पश्चात भगवान विश्णु की रितिस विकार करके मैंने भी एक मास तक श्रीमत भागवत कता का भली भाती रसा स्वादन किया उतने ही मैं मैं भगवान स्री कर्ष्ण का प्रीतन सखा हो गया इसके पश्चात भगवान ने मुझे ब्रज में अपनी प्रेतमा गोपियों के सेवा में निक्त किया यह दिप भगवान अपने दीड़ा परिकरों के साथ नित्य विरह करते रहते हैं इसलिए गोपियों का स्रीकृष्ण से कभी वियोग नहीं होता तथापी जो ब्रह्म में विरह गेदना का नहोग कर रही थी उन गोपियों के प्रती भगवान ने मेरे मुख से भागवत का संदेश कहलवाया उस संदेश को अपनी भुद्धी के अनुसार ग्रहण कर गोपिया तुरंथी विरह गेदना से मुखत हो गई मैं भगवान के इस रहस्य को तो नहीं समझ सका किन्तु मैंने उसका समतकार प्रत्यक्ष देखा है इसके बहुत समय के बाद जब ब्रह्मादी देवता आकर भगवान से अपने परमधाम में पधारने की प्रार्फना करके चले गए उस समय पीपल के ब्रक्ष की जड़ के प्रकास अपने सामने खड़े गए मुझे भगवान ने शुमत भागवत दुश्यक उस रहस्य का स्वयम ही उप्देश किया और मेरी बुद्धी में उसका अलत्रढर निश्चे करा दिया उसी के प्रभाव से मैं बद्रकास्रम में रहकर भी यहां ब्रज की लिताओं और बेलों में निवास करता हैं उसी के बल से यहां नारत कुंड पर सदाश स्वेच अनुसार विराजमान करता हैं भगवान के भक्तों को शुमत भागवत के सेवन से कृष्टन तत्व का प्रकास्त प्राथ हो जाता है इस कारों जहां उपस्तित लिए इन सभी भक्तितनों के कारे के सिर्जी के लिए मैं शीवत भागवत का पाठ करूँगा किन्ति इस कारे में तुम्हें भी साहता करने पड़ेगी सूद जी कहते हैं यह सुनकर राजा परिक्षित उद्धव जी को प्रणाम करके उन से बोले परिक्षित ने कहा हरिदास उद्धव जी आप निश् लिए और बोले उद्धव जी ने कहा राजन भगवान स्रीक्रिक्षित ने जब से इस प्रत्वी तलका पर त्याक कर दिया है तब से यहां अत्यंत बलवान कल्युक का प्रवत्व हो गया है जिस से बहाई यह शुब अर्म हो जाएगा बलवान कल्युक अवश ही इसमें ब और इस प्रकार भागवत कथा के रसकार प्रवाह करके इन सभी शोताओं को भगवान मदसूदन के लित्ध गोलोग धाम में पहुंचाऊंगा सूद जी कहते हैं कि उद्धव जी की बात सुनकर राजा परिक्षित पहरे तो कल्युक पर विजब राप्त करने के विचार से बड़ी प्रसंद होगे परंतु पीछे यह सोच करके मुझे भागवत कथा के स्रवन से बंचित ही रहना पड़ेगा चिंता से व्याकुल होटे उस समयों होने उद्धोजी से अपना अभी प्राय इस प्रकार प्रकट किया राजा परिक्षित ने कहा हितार आपकी आग्या करना चाहिए सूच जी कहते हैं उसके सपचंद को सुनकर उद्धोजी पना गोले लें उद्धोजी ने कहा राजन तुम्हें तो किसी भी बात के लिए किसी भी प्रकार के चिंता नहीं करनी चाहिए क्योंकि इस भागवत शास्त के ब्रधान अधिकारी तो तुम ही हो संसा सुख प्राप्त कर सकेंगे महर्शी भगवान सुख देव जी साक्षाथ नंदन नंदन स्री कृष्ण के सुरूप है वे ही तुम्हें शिमत भागवत की कथा सुनाएंगे इसमें तनिक बिसंदे की बात नहीं है राजन उस कथा के स्रवन से तुम ब्रजेश्वर स्री कृष् पर राजा परिक्षित ने उनकी परिक्रमा करके उन्हें प्रणाम किया और दिवविजय के लिए चल दिये इधर ब्रज ने भी अपने पुत्र प्रतिबाहू को अपनी राजधानी मधुरा का राजा बना दिया और माताव को साथ लेकर उसी स्थान पर जहां उद्धोजी प्रणाओं के द्रश्टी में सब और भगवान के सचिदान नबाई लीला प्रकाशित हो गई और सरवत्र स्रीकृष्ण चदर का साक्षातकार होने लगा उस समय सभी स्रोताओं ने अपने को भगवान के सुरूप में इस्थित देखा ब्रजनाब ने स्रीकृष्ण के दा के विग्रह में अपने को काल और प्रवा के रूप में इस्थिर देखकर बहुत ही विस्वित हुई तथा अपने प्राण प्यारे विरह वेतना से चुटकार अपाकर उनके परमधाम में प्रविष्ट हो गई इनके अत्रिक जो भी शूतागर्ण वहां उपस्तित थे वे प्रवन काम्यवन आदिवनों में तो था वहां के देविगवव के बीच स्रीक्रिष्ण के साथ विचरती हुए अनंत आनंद का अनुभाव कर रहे थे जो लोग स्रीक्रिष्ण के प्रेम्य बग्न हैं उन भावख वक्तों के लिए दर्शन भी होते हैं सूद्जी कहते हैं जो लोग इस भगवत प्राप्ती की खता को सुनेंगे और कहेंगे उन्हें भगवान मिल जाएंगे और उनके दुखों का सदा के लिए अन्तों हो जाएगा चौथा अध्याय श्रीमत भागवत का सुरूप प्रमाण, शोता, वक्ता के दक्षन, श्रमण बिधी और महत्वत सौनकादी रिश्यू ने कहा सूजजी आपने हम लोगों को बहुत अच्छी बात बताई आपकी आयू बढ़ें, आप चिरंजीवी हों और आप चिरकाल तक हमें इसी प्रकार उपदेश करते रहें आज हैं लोगों ने आपके मुझसे स्रीमत भागवत का अप्पूर वह महत्व सुना हैं सौन जी अब इस समय आप हमें यह बताईए कि स्रीमत भागवत का सुरूप क्या है, उसका प्रमाण, उसके श्लोक संच्छा कितनी है, किस विधी से उसका सर्वन करना चाहिए तथा श्रीमत भागवत के बता और श्रूता के क्या लक्षण है, अब इप्रायोध कि स्रीमत भागवत के विधी के साहिए, इस विधी केते हैं रिश्यदे का सुरूप का सुरूप सदा एक ही है, और वो है सच्छिदान अनमय, भगवान स्री gelirzne में, जिनकी लगन लगी है उन भावववक भक्तों के हरदे में भगवान के माधुरिय भाव को अभीवक्त करने वाला उनके दिब माधुरिय रसका आस्वादन करने वाला सर्वोत वचन है उसे स्रिमत भागवत संजो जो वाकित ग्यां विग्ञाइन भक्ती एब उसके अंकभूत सादन चतुस्टे को प्रकेशित करने वाला है तथा जो माया का मरदन करने में समर्थ है उसे भी तुम सिरमत भागवत समझो सिरमत भागवत अनंत अक्षच सरूल है इसका नियत प्राण भला कौन जान सकता है पूर्वकाल में भगवान विश्णू ने ब्रम्नहाजी के परती चार इस लोकों में इसका दिकदरशन मात्र कराया था विप्रगंड इस भागवत की अपार गहराईयों में डुपकी लगाकर इसमें अपनी अविश्ट वस्तू की प्राप्ति करने में किवल ब्रम्नहाज विश्णू और शिव आदी ही समर्थ हैं दूसरे नहीं परंतु जिनकी बुद्धी आदी वर्क्तियां परिमित हैं ऐसे मर्शों का हिद साधन करने के लिए स्री व्यास जी ने परिक्षित और शुकदेव जी के संबाद के रूप में जिनका गान किया है उसी का नाम श्रीमत भागवत है उस गरंत की इशलोक संख्या अठारह हजार है इस भवसागर में जो प्राणी कली रूपी गरह से गरस्त हो रहे हैं उनके लिए यह श्रीमत भागवत ही सर्वत्तम सहारा है अब भगवान स्री कृष्ण की इस कथा का आस्रा लेने वाले शूताओं का वर्वन करते हैं शूता दो प्रकार के माने गए हैं एक प्रवर जिन्हें उत्तम शूता कहते हैं तता दूसरे अवर या अधम शूता जिन्हें कहते हैं प्रवर शूताओं के चातक हंत शुक और मीन आदी कई भेद हैं अवर के भी वरक भुरुन वरश और उर्ष्ट आदी अने को भेद ब है चारता है जसे हंस दूद के साथ मिलाए हुए जल से दिन में दूद गरहन कर लेता है और पानी को छोड़ देता है उसी प्रकार यह शोच्छा अनिक शास्त्र का स्रवन करने के बाद भी, उसमें से सार भाग अलग करके गरहन करता है उसे हिंस कहते हैं जिस प्रकार भली भाती पढ़ाया हुआ तोता अपने मतुरवाने से शिक्षक को तथा आसपास आने वाले दूसरे लोगों को भी प्रसंद करता है उसी प्रकार जो शोता कथा वाचक व्यास के मुख से उक्दे सुनकर उसे सुन्दर और परमित वाणी में पुन सुना देता है और व्यास एवब अनन्या शोताओं को अत्यंत आनन्दित करता है वह शुक कहलाता है जैसे चीर सागर में मचली मौन रहकर अपलक आँखों से द आस्वाधन करता रहता है वह प्रेमित शोता मीन कहा गया है ये प्रवर अर्था उत्तम शोताओं के भेद बताए गए है अब अवर यानिकी अधम शोता जो हैं उनके भेद में सुने व्रक कहते हैं भेडियों को जैसे भेडिया बन के बीतर विर्व की मीठी आवाद सुनन वह वरक कहलाता है, हमाले के शिखर पर एक भुरूंड जाती का बक्षी होता है, वह किसी के सिक्षा पदवा के सुनकर वैसा ही बुला करता है, कि तो स्वयम उससे लाव नहीं उठाता, इसी प्रकार से जो उपदेश की बातें सुनकर उसे दूसरों को तो सिखाते हैं, पर स् सुनी हुई सभी बातों को गर्ण करता है, पर सार और असार वस्तू का विचार करने में उसकी वुद्धी अंदी होती है, असवर्थ होती है, ऐशा सोता व्रश कहलाता है, जिस प्रकार उट मादूरे गुर्ण से युक्त, आम को भी छोड़कर केवल नीम के पत्ती ही चब सभाव में ब्रहमर और गदहा आदिवी बहुत से बेद हैं, इस प्रकार बेदों में उन उन सोताओं के सभाविक आचार विचारों से व्यवहारों से परखना चाहिए, जो वक्ता के सामने उन्हें विदिवत प्रणाम करके बैठे और अन्य संसारी बातों को छोड़कर के लीडा कथाओं को सुनने की क्छा रखे, समझने की अतिंत कुशलता हो, नम्र हो, हाथ जोड़कर रहे, शिश्य भाव से उप्देश ग्रहन करे और भीतर श्रद्धा दथा विश्वास रखे, इसके सिवाए जो कुछ सुने उसका बराबर चिंतन करता रहे, जो बात समझ म पूछे और पवित्र भाव से रहे, तथा स्रीकर्ष्ण के भक्तों पर सदा ही प्रेम लगता हो, ऐसे ही सुर्था को वक्ता लोग उत्तम सुर्था कहते हैं, अब वक्ता के लक्षन बताते हैं, उन्हें भी सुने, जिनका मन सदा भग्वान में लगा रहता हो, जिसे किसी बस्तु की अपिक्षा ना हो, जो सबका सुहरद और दीनों पर दया करने वाला हो, तथा आने की उक्तियों से तत्व का वोत करा देने में चतुर हो, उसी वक्ता का मुनी लोग भी सम्मान करते हैं, विप्रगण, अब मैं भारत वर्ष की भूमी पर शिमत भागवत कथा का निर्बॉन जिसमें यग्य की भाती तैयारी की गई हो, बहुत सी पूजा समग्री के कारण जो अत्यंत शोवा संपन दिखाई दे रहा हो, और बड़े हिन परिश्टम से बहुत उतावली के साथ साथ दिनों में ही जिसकी समाथती हो जाए, वह प्रसनता पुरवक किया हु जो कभी भूल से छोड़ दिया जाए और याद आने पर फिर आरंब कर दिया जाए, इस प्रकार एक वर्ष तक आलस और अशुद्धा के साथ चलाए जाए यह तामस सेवन भी ना करने के पेक्षा अच्छा और सुख देने वाला है, जब वर्ष महीना और दिनों के डियम क आगरे छोड़ कर सदा ही प्रेम और भक्ति के कान शवन किया जाए, तब यहां सेवन निर्गुन माना जाता है, राजा परक्षित और सुख देव के संबाद में जो भी भागवत का सेवन हुआ था, वह निर्गुन ही बताया गया है, इसमें जो साथ दिनों की बात आती है वह राजा की आयूच से बच्चे हुए दिन की संच्चा के नुसार है, सबता कथा का नियम करने के लिए नहीं, भारत वर्ष के अत्रिक्त, अन्यस्थानों में भी त्रगुन सात्रिक, राजस और तामस, अथवा निर्गुन सेवन अपनी रुची के नुसार करना चाहिए किसी भी प्रकार से हो सके, श्रीमत भागवत का स्यवन उसका स्रवन करना चाहिए, जो केवल स्रीकर्ष्ट की लिलाओं के ही स्रवन, खीरतन और रसासवादन के लिए ललाइत रहते हैं, और जो मौक्ष की ख्चा नहीं रखते, उनका तो स्रीमत भागवत ही धन है, तथा जो संसार दुखों से घबढ़ा कर अपने मुक्ति चाहते हैं, उनके लिए भी याग भवरोग्स की आउशदी है, अतहर कलिकाल में इसका यतना पूरवक सेवन करना ही चाहिए, इसके अत्रिक जो लोग विश्यू में ही रमन करने वाले हैं, संसारिक सुखों की ही जने सद चाह रहती है, उनके लिए भी अब इस कल्यूब में समर्थ, धन और विद्विधान का ग्यान नहोने की कारूं करम मार्ग जग्यादी से मिलने वाली रिद्धी सिद्धी अतिन दुल्लव हो गई है, ऐसे दशा में उन्हें भी सप्रकार से अब इस भागवत कता का हमें मनो वांचित उत्तम भोगों को भोकर, अंतवे श्री मत भगवत के संग में ही शृहरी परमधाम को प्राप्त होते हैं, जिनकी हैं श्रीमत भगवत की कथा वरता होती हो, तथा जो लोग उस कथा के श्रवण में लगे हूं उनकी सेवा और सहायता अपने शरीर और धन से करनी चाहिए उनकी अनुग्र से सहायता करने वाले पुरुष भी भागवत सेवन का पुर्ण प्राप्त होता है कामना दो बस्तू की होती है स्रीकृष्ण की और धन की स्रीकृष्ण के सिवा जो कुछ भी चाहा जाए वह सब धन के अंतरगत है उसकी धन संग्या है श्रोता और वक्ता भी दो प्रकार के माने गए हैं एक स्रीकृष्ट को चाहने वाले दूसरे धन को चाहने वाले जैसा वक्ता हो वैसा ही शोता होना चाहिए तब ये कथा में रस मिलता है ज़िए दोनों विप्रित विचार के हों तो रसा भास हो जाता है अतहँ फल की हानी होती है किन्तु जो स्रीकृष्ट को चाहने वाले भ विदी से कुछ भी कमी रह जायत तो भी यदि उसकी हरदय में प्रेम है तो वही उसके लिए स्रमत्तम विदी है साकाम पुरुशों की कथा में समापती की दिन तक स्वयम सावधानी के साल सभी विदियों का पालन करना चाहिए भागवत कथा के शूता और वक्ता दोनों ही प प्रति दिन प्राता कालिस नान करके अपना नित्य कर्व पूरा कर लें फिर भगवान का चरणामरत पीकर पूजन के सवान से श्रीमत भागवत की पुस्तक गुरुदेव व्यास्त देव का पूजन करें इसके पश्चाद अत्यंत प्रसंदता पुर्वक श्रीमत भागव करें और कथा समाप्ति के दिन रात्री में जागरन करें समाप्ति होने पर ब्रामनों को भोजन कराके उन्हें दक्षणा से संतुस्ट करें कथा वाचक गुरु को भी वस्त्र आभूशन आदि देकर गौ भी अरपन करें इस विद्धी विधान से पूर्ण करने पर मनुश्य तो इस्त्री घर पुत्र राज धन इत्यादि जो भी उसे अभिस्ट होता है वह सब मनुवांचित फल प्राप्त होता है परन्तु सकामभाव की बड़ी बिडबना है वह शुमत भागवत की कथा में शुभा नहीं देता स्री सुक्देव जी के मुख से कहगवा यह शुमत प्रामस तो